दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्षा स्वाति मालीवाल हैं हमारे साथ बातचीत करने के लिए। आपने ट्विटर पर अभी अभी जानकारी दी कि आपको रेप की धमकियां मिल रही हैं, पुलिस में आपने शिकायत कर दी है?
जी, मैंने पुलिस में शिकायत कर दी है और ये सारा मामला तब से उठा है। इनफैक्ट मैं शिकायत की कॉपी भी आपको दिखाना चाहूँगी। I have already complain to the Delhi police. ये मामला तब से उठा है क्योंकि दो दिन पहले मैंने साजिद खान के खिलाफ एक कंप्लेंट अनुराग ठाकुर जी को दी थी, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि साजिद खान को तुरंत बिग बॉस जो शो है उससे हटाना चाहिए। साजिद खान के खिलाफ पहले ही दस महिलाएं आरोप लगा चुकी हैं कि कैसे उसने उन सबका यौन शोषण किया था। इनफैक्ट एक एक्ट्रेस ने ये बताया था कि वो सिर्फ सत्रह साल की थी जब वो ऑडिशन कर रही थी हाउसफुल फोर मूवी के लिए, और उस ऑडिशन के दौरान साजिद खान ने उसको बोला था कि तुम अपने पूरे कपड़े उतारो तभी मैं तुम्हें रोल दूंगा। इसी तरीके से एक और महिला ने ये बताया था कि जब वो हमशक्ल मूवी के दौरान ऑडिशन कर रही थी तो साजिद खान ने बोला था कि तुम अपने पूरे कपड़े उतारो, अगर तुम्हारा शरीर मुझे अच्छा लगा तभी मैं तुम्हें रोल दूंगा। तो इस तरीके की घिनौनी और घटिया सोच रखने वाला आदमी जिसने इतनी सारी महिलाओं के साथ यौन शोषण के जिसके ऊपर आरोप हैं, ऐसे आदमी को मेरे हिसाब से किसी भी हाल में प्राइम टाइम शो पे नहीं होना चाहिए। और इस कम इस कंप्लेंट को देने के बाद मेरे को रेप के थ्रेट्स आ रहे हैं।
जी, मैं यही जानना चाह रहा था कि आपने ट्वीट भी किया, ये धमकी आपको कहाँ आ रही है? फ़ोन पे आ रही हैं, सोशल मीडिया पर आ रही हैं, या फिर जो आपके अकाउंट हैं वहाँ पर आ रही हैं?
मुझे ये सारी धमकियां इंस्टाग्राम पे मिली हैं और ये धमकियां ये कह रही हैं कि साजिद खान जब बिग बॉस से निकलेगा तो वो मेरा रेप करेगा। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि हम डरने वालों में से हैं नहीं। हमने दिल्ली पुलिस को एफआईआर के लिए कंप्लेंट दे दी है, एफआईआर भी होगी, जांच भी होगी और ये सारे अरेस्ट भी होंगे। और मुझे ऐसा लगता है कि ये पूरी की पूरी धमकियाँ मुझे सिर्फ इसलिए दी जा रही हैं क्योंकि मैं एक स्टैट्यूटरी रोल निभा रही हूँ और मुझे मेरे काम को करने से रोकना रोकने की कोशिश की जा रही है।
साथ ही बहुत से ऐसे लोग हैं जो पक्ष में भी हैं कि शो से नहीं हटाना चाहिए, ऐसे लोगों के बारे में आप क्या कहेंगी? क्योंकि अगर एक तरफ आप हैं विरोध कर रही हैं कि शो में उन्हें नहीं होना चाहिए, बहुत से लोग इस तरह का शो देखते हैं, और जो चिट्ठी आपने लिखी है उसमें आपने दस अलग-अलग शिकायतों का जिक्र भी किया है, तो किस तरह से इस पूरे मामले को आप देख रही हैं? क्योंकि जो शो है वो काफ़ी पॉपुलर है और ऐसी स्थिति में क्या कार्रवाई तुरंत होनी चाहिए या आपको ये भी लगता है कि लंबा खींचा जा रहा है इसे?
मुझे लगता है पूरी तरीके से लंबा खींचा जा रहा है और सिर्फ टीआरपी के लिए बिग बॉस जैसे शोज़ इस तरीके से कर रहे हैं कि वो सेक्सुअल ऑफेंडर्स को अपने घर में जगह दे रहे हैं और उसके बाद उनको प्राइम टाइम टीवी पे चलाया जा रहा है जिससे कि उनकी इमेज वाइट वॉश हो सके। मेरे हिसाब से बहुत गलत है, तुरंत एक्शन होना चाहिए। और मेरे मुझे जहाँ तक समझ में आ रहा है ज़्यादातर लोग नहीं चाहते कि वो साजिद खान को टीवी पे देखें।
लेकिन अगर शिकायत आपने की है, आपको लगता है कि जांच अगर सही तरीके से नहीं होती तो आपका अगला कदम क्या होगा? क्या आप कानूनी कार्रवाई भी करेंगी या आपको लगेगा कि कोर्ट तक जाना पड़े तो आप कोर्ट तक भी जाएंगी? क्या आपकी तैयारी है?
दिल्ली पुलिस के तो मेरे पास अभी ऑलरेडी कॉल्स आ रहे हैं एंड मुझे लगता है कि एक्शन Delhi पुलिस ज़रूर लेगी इस मामले में।
तो यहाँ पे स्पष्ट कर दिया है स्वाति मालीवाल ने कि उन्होंने शिकायत कर दी है Delhi पुलिस को। ये कॉपी है, हम आपको दिखाना चाहेंगे। ये कॉपी, कंप्लेंट कॉपी उन्होंने Delhi पुलिस को भेजी है, इसमें हस्ताक्षर हैं स्वाति मालीवाल के। और साथ ही साथ हम आपको ये भी बता दें कि इस पूरे मामले में पिछले दिनों जो केंद्रीय मंत्री हैं उन्हें चिट्ठी भी लिखी थी स्वाति मालीवाल ने और मांग की थी कि साजिद खान को शो से हटाया जाए। कैमरामैन अभिषेक सिंह के साथ पंकज जैन, Delhi, Aaj Tak.